कि हो गई है पीर पर्वत सी पिघलनी चाहिए, इस हिमालय से कोई गंगा निकलनी चाहिए। मेरा मकसद सिर्फ हंगामा खड़ाना नहीं, मेरा मकसद सिर्फ हंगामा खड़ा करना नहीं, मेरी कोशिश है कि ये सूरत बदलनी चाहिए। और मेरे सीने में ना तुम्हारे सीने में ही सही लगी हो आग, लेकिन ये आग जलनी चाहिए, ये आग जलनी चाहिए। जय हिंद, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Saxena cp classes में। दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको अवर्गीकृत आंकड़ों की बारंबारता बंटन तथा आंकड़ों का आयत चित्र द्वारा प्रदर्शन एवं निष्कर्ष निकालना सिखाऊंगा। और वादा करता हूं अगर आपको कुछ भी नहीं आता होगा मेरे दोस्तों, वीडियो को लास्ट तक देखना। अगर नहीं समझ में आया, नहीं समझ में आया तो वीडियो को डिसलाइक करके चले जाना, लेकिन यदि अंत तक अगर देखें मेरे दोस्तों तो ये मैं पूरे वादा के साथ, पूरे गारंटी के साथ कहता हूं आपको समझ जरूर आएगा मेरे दोस्तों। ये मेरी कोशिश है क्योंकि मैं आपको एक पिक्चर की तरह समझाने वाला हूं। आइए ज्यादा न देर करते हुए हम लोग शुरुआत करते हैं। तो जैसा कि दोस्तों सबसे पहला चीज आपका चैप्टर का नाम है, देखिए अवर्गीकृत आंकड़ों की बारंबारता बंटन तथा आंकड़ों का आयत चित्र द्वारा हम लोग प्रदर्शन सीखेंगे। सबसे पहला चीज कि अवर्गीकृत आंकड़ा क्या होता है दोस्तों, जिसको इंग्लिश में बोलते हैं अनग्रुप्ड डाटा। तो अवर्गीकृत आंकड़ा क्या होता है कि देखिए ऐसे अव्यवस्थित आंकड़े जिनको देखकर तुरंत निष्कर्ष निकालना संभव नहीं होता है, उसे जो है आपका अवर्गीकृत आंकड़े कहते हैं। जैसे मेरे दोस्तों एक बात आपको समझने की कोशिश करिएगा, मैंने एक आपको फैमिली, मैंने ऐसे सिंपल तरीके से मैं कहूं कि ये मान लेते हैं लड़के हैं लड़कियां हैं, ऐसे करके एक एकजुट में ऐसे करके आपके हैं, समझने की कोशिश करिएगा, ठीक है। अब इनको देख करके मैं ये आपसे पूछूं, ऐसे ही लड़के लड़कियां हैं, मैं ये पूछूं कि इसमें से कितने लड़के क्या हैं शादीशुदा हैं, व्यवहारिक लैंग्वेज में समझिए कि, और कितने हैं जो आपके शादीशुदा नहीं है। जैसे व्यवहारिकल लैंग्वेज में कोई भी बाहर से आया, इसमें से पूछ दिया कौना के शादी भइल बा रे और कौना के नहीं भइल, तो आप क्या कहेंगे, इसमें से देख करके स्पष्ट रूप से नहीं बता सकते हैं कि इसमें से जो है किसकी शादी हुई है और किसकी शादी नहीं हुई है मेरे दोस्तों। तो वही जो होता है जिसको देख करके स्पष्ट रूप से आप नहीं बता सकते हैं कि किसकी शादी हुई है किसकी शादी नहीं हुई है। कहने का मतलब आंकड़े ये हैं, ये मतलब इसमें से कुछ शादीशुदा हैं और कुछ शादीशुदा नहीं है, और स्पष्ट रूप से सीधे देख करके आप नहीं बता सकते हैं कि इसमें से कौन शादीशुदा और कौन शादीशुदा नहीं है। तो कहने का मतलब मेरे दोस्तों कि ऐसे अव्यवस्थित आंकड़े ये व्यवस्थित नहीं हैं।
जिनको देखकर तुरंत निष्कर्ष निकालना संभव नहीं होता है, वो क्या कहलाते हैं आपके? अव्यवस्थित आंकड़े कहलाते हैं। जैसे कि ये जो आंकड़े हैं, अगर इसमें से देख करके मैं ये बोलूं कि इसमें से अगर मान लेते हैं या फिर लड़के लड़कियों हो तो हम पूछे कितनी लड़कियां हैं, तो आप स्पष्ट रूप से देख करके नहीं बता सकते हैं। तो ये है आपका अनग्रुप्ड डाटा। अब इसको अगर हम ग्रुपिंग करें तो हम जैसे देखिए इसको दो भागों में बांट दें, शादीशुदा इधर कर दिए और जो शादीशुदा नहीं है उनको इधर कर दिए, तो इसको देख करके हम तुरंत क्या करते हैं, निष्कर्ष निकाल सकते हैं। जैसे अगला जो आपका टॉपिक है देखिए बारंबारता बंटन, जिसको फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन कहते हैं। ये क्या होता है मेरे दोस्तों, देखिएगा कि अव्यवस्थित आंकड़ों को ऐसे सुव्यवस्थित रूप में प्रस्तुत किया जाता है। देखिए ये जो अव्यवस्थित आंकड़े थे, इन आंकड़ों को ऐसे सुव्यवस्थित रूप में प्रस्तुत किया जाता है जिससे वे सरल व समझने योग्य हो जाएं तथा उनकी विशिष्टताएं समझी जा सके। आंकड़ों का बारंबारता बंटन कहलाता है। ये क्या होता है मेरे दोस्तों, मेरे कहने का मतलब ये है कि यदि जैसे आप देखिए आपको एक आंकड़ा दिखा है, ये आपको मैंने लिखा हुआ है एग्जाम्पल के तौर पर, इसे समझने की कोशिश करिएगा। अब जरा अगर मैं एग्जाम्पल के तौर पर मैंने ये कहा है, अब ये आंकड़े हैं, इन आंकड़ों को देख करके क्या आप स्पष्ट रूप से बता सकते हैं? मैं अगर पूछूं कि एक से दस के बीच में कितने लोग आएंगे, तो क्या आप इसको देख करके बता सकते हैं कि एक के दस, एक से दस के बीच में कितने लोग आएंगे? जी नहीं बता सकते हैं। लेकिन इन्हीं आंकड़ों को अगर मैं क्या करूं, सुव्यवस्थित करूंगे, मतलब ऐसे व्यवस्थित रूप में कर दूं कि जिससे वे सरल और समझने योग्य हो जाए। जैसे मैंने ये देखा आंकड़ा जैसे मैंने बनाया, देखिए दो से तीन, अब यहां पर देखिए एक वर्गतान बता दें एक से पांच के बीच में कितने लोग आएंगे, तो मैं अभी आगे की चीजों में इसको समझाने वाला हूं आप लोगों को। तो ऐसे आंकड़े जिसको देख करके तुरंत हमें समझ में आ जाए। जैसे ये देखिए आंकड़ा हमने बनाया कि ये देखिए इसमें इधर जो है शादीशुदा लोग हैं और उधर जो है जिनकी शादी नहीं हुई है वे लोग हैं। तो तुरंत देख करके अगर आपको एक आंकड़ा बना दिया जाए, अच्छा शादीशुदा पांच है, जैसे देखिए दो चार छह आठ दस, अब इसमें से ये जो टोटल देखिए दो चार छह आठ दस है, दस है। अगर इस दस में से अगर मैं ये बताऊं कि चार लोगों की शादीशुदा है, चार लोग शादीशुदा हैं, तो बिना शादीशुदा कितने होंगे, छह। तो देख करके कहने का मतलब यहां पर देखिए ग्रुपिंग कर दी गई ना कि चार लोग इसमें से शादीशुदा हैं और छह लोग शादीशुदा नहीं है। तो ये जो होते हैं क्या होता है आपका, तो वही कह रहा है कि सुव्यवस्थित रूप से प्रस्तुत किया जाए जिससे वे सर, सरल व समझने योग्य हो जाएं। तो इनको देख करके पता चल जाएगा मेरे दोस्तों कि इसमें से कितने लोग शादीशुदा हैं और कितने लोग नहीं हैं। और इसी आंकड़े को देखिए, जब आंकड़ा होता है उसको आंकड़े, जैसे ये आंकड़ा है देखिए, तो इसको हम लोग समझने योग्य नहीं है, ये देखिए अव्यवस्थित आंकड़ा है। लेकिन ऐसा आंकड़ा जिसको समझने योग्य हो जाए, जैसे देखिए मैंने इसी आंकड़े को देखिए आरोही क्रम में बदल दिया, दो तीन तीन चार चार छह सात नौ दस ग्यारह। जैसे अगर मैं इसमें से पूछूं, देखिए इसी में से अगर मैं आपसे पूछूं कि दो की आवृत्ति कितनी बार है या फिर तीन आपका कितनी बार आया है, तो आप गिनेंगे देखिए तीन एक, फिर ऐसे आप ढूंढेंगे एक कहाँ है तीन, दो तीन बार आया है। लेकिन अगर आरोही क्रम में इसको करेंगे, देखिए एक सिस्टमेटिक अरेंजमेंट आप कर रहे हैं, सबसे छोटा नंबर दो यहां पर गिन लें एक दो तीन, तुरंत देख करके आप बता देंगे कि हाँ तीन जो है आया हुआ है मेरे दोस्तों। तो ये जो आता है इनको आरोही क्रम में कर लीजिए या अवरोही क्रम में लिखेंगे तो सुव्यवस्थित रूप से लिखेंगे, छोटे से बड़ा नंबर आप लिखते चले जाएंगे। तो ये जो आंकड़ा होगा ये क्या है, देखिए ये सुव्यवस्थित आंकड़ा है। मेरे बात को आप लोगों को समझ आई होगी मेरे दोस्तों। आइए आगे बढ़ते हैं। अगला चिन्ह है देखिए मिलान चिन्ह, जिसको टैली मार्क बोलते हैं मेरे दोस्तों। क्या बोलते हैं? Tally mark. ये क्या होता है मेरे दोस्तों, जो अंक जिस वर्ग सीमा के अंतर्गत आता है उस अंक के लिए स्तंभ में खड़ी रेखा खींच देते हैं, इस खड़ी रेखा को ही टैली चिन्ह कहते हैं। मेरे दोस्तों जैसे मैंने एक वर्ग अंतराल बताया है एक से पांच, एक से पांच के बीच में। अब जरा इनको देख करके आप बताइएगा कि एक से पांच के बीच में कितने लोग आ रहे हैं। देखिए कितने लोग आ रहे हैं, तो जरा मेरे देखिएगा, देखिए एक दो तीन चार पांच छह, कितने आ रहे हैं। देखिए ये एक से पांच के बीच में, ये जो एक अगर और पांच के बीच में, ये आपका दो भी तो इसी के बीच में आएगा, तीन भी तो इसी के बीच में आएगा, तीन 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 बार ये भी आएगा, चार भी देखिए पांच के अंदर ही आएगा, आएगा कि नहीं आएगा, फिर चार आएगा आपका पांच के अंदर, तो दो चार छह, ये छह हुआ। अब इसको देखिए कह रहा है कि जो अंक जिस वर्ग सीमा के अंतर्गत आता है उस अंक के लिए स्तंभ में खड़ी रेखा खींच देते हैं। तो ये जो मिलान चिन्ह द्वारा अगर इनको दर्शाना, देखिए हैं कितने, देखिए एक दो तीन चार पांच छह अंक हैं। तो देखिए इनको हमको दर्शाना रहता है तो ऐसे दिखाएंगे, देखिए एक खड़ी पाई, दो खड़ी पाई, तीन खड़ी पाई, चार खड़ी पाई। लेकिन अगर हमें पांच को दर्शाना है मेरे दोस्तों तो इसको ऐसे हम लोग कर देंगे। ध्यान रखिएगा अगर पांच को करना हो तो हम खड़ी पाई देखिए एक दो तीन चार, उस पर एक खड़ी पाई ऐसे मार देंगे, पांच को लिखना होगा तो मेरे दोस्तों ये नहीं कि ये हम ऐसे लिख दें एक दो तीन चार पांच, ऐसे नहीं, चार लिखा जाएगा, एक खड़ी पाई आपकी हो जाएगी। अगर दस लिखना हो, अगर जैसे इन, इनकी बारंबारता जैसे दस लोग अगर इसके अंतर्गत आते तो फिर चार लिख करके फिर एक खड़ी पाई लिखते, तो ये दस दस का है, ठीक है। तो लेकिन है कितना, देखिए एक दो तीन चार पाँच छः, छः है मेरे दोस्तों, तो छः है, तो ये देखिए दो चार पाँच हमने कर दिया, एक थोड़ा सा इससे दूर हटा करके एक खड़ी और पाई कर देंगे, तो ये मिलान चिन्ह आपका हो जाएगा मेरे दोस्तों। ये आपको समझ में आपको आ गया होगा। अब आए देखिए दो चार पांच छह लोग आए हैं, तो इनकी बारंबारता कितनी है, देखिए छह लोग आए हैं, ठीक है। तो ये बात आपको समझ में आ गया होगा। अब आगे अगला चिन्ह को हम लोग समझते हैं, ये चीजें आपको समझ में आ गई होंगी कि ये क्या होता है। अब देखिए अगला है देखिए वर्ग दोस्तों, तो ये वर्ग क्या होता है, देखिए कि ऐसे समूह को जिनमें आंकड़ों को विभक्त किया जाता है वर्ग कहते हैं। अब जैसे देखिए ये आंकड़े इतने बड़े हैं, तो इन आंकड़ों को विभक्त करने के लिए हम एक समूह बना देते हैं। जैसे देखिए ये क्या है, जीरो से पांच आपका समूह है, पांच से दस समूह है, दस से पंद्रह ये समूह है। तो अगर देखिए जीरो से पांच है, इसका मतलब कि इसमें से जितने आपके आंकड़ों में जितने अंक हैं, जीरो से पांच के बीच में कुछ ऐसे समूह बना गए हैं जिन अंकों को हम जीरो से पांच के ही रूप में पूछेंगे। और ये आंकड़े देखिए व्यवस्थित आंकड़े, अगर हमसे जैसे पूछेंगे कि जीरो से पांच के बीच में कितने लोग आ रहे हैं या फिर कितने अंक हैं, देखिए एक दो तीन चार पांच छह, तो ये ये देखिए जीरो, हमने एक तरफ जीरो लिख दिया, एक तरफ पांच रख दिया।
अब जीरो और पांच के बीच में जितने आंकड़े आएंगे वो वर्ग किसमें से, जीरो और पांच के बीच में आएंगे। जैसे आपका देखिए ये दो है, मैं नीले से लिखता हूं, जैसे देखिए ये आपका जो दो है और क्या है आपका देखिए तीन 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 चार चार, तो ये जितने भी आंकड़े हैं मेरे दोस्तों ये जीरो से पांच वर्ग के रूप के समूह के रूप में आपको आएंगे। तो वही कह रहा है कि किसी ऐसे समूह या फिर ऐसे समूह, यह समूह आपका जीरो से पांच हो गया, पांच से दस हो गया, जिनमें आंकड़ों को विभक्त किया जाता है। तो इन समूह है, इसमें आपको ये जितने भी आंकड़े हैं उनको इन समूहों में आंकड़ों को क्या कर दिया गया, विभक्त कर दिया गया। जैसे अगर मैं बोलूं दस से पंद्रह के बीच में कौन से कौन से आपके आंकड़े आएंगे, तो दस से पंद्रह के बीच में आपके आएंगे देखिए दस से पंद्रह में देखिए आपका ग्यारह आएगा, तेरह आएगा और चौदह आएगा। तो यह दस के पंद्रह में आपके आ जाएंगे मेरे दोस्तों। तो ये बातें आपको समझ में आ गई होंगी। अब अगला क्या है आपका देखिए एक वर्ग सीमा, जिसे क्लास लिमिट बोलते हैं मेरे दोस्तों। तो किसी वर्ग का प्रथमांक एवं अंतिमांक, देखिए प्रथमांक का मतलब होता है प्रथम अंक, प्रथम प्लस अंक, प्रथमांक मतलब प्रथम अंक और अंतिम अंक उस वर्ग के सीमा को निर्धारित करते हैं। कहने का मतलब जैसे देखिए अब आपका जैसे देखिए जीरो से पांच है, ये ये वर्ग है। अब यही कह रहा है कि किसी वर्ग का प्रथम अंक, तो ये देखिए जीरो और पांच हो गया। तो इस वर्ग का ये जो प्रथम अंक हुआ, ये प्रथम अंक और ये जो अंतिम अंक हुआ, ये क्या कह रहा है देखिए कि उस वर्ग के सीमा को निर्धारित करते हैं। ये इस सीमा को निर्धारित करते हैं कि इसमें जीरो और पांच के बीच में ही जो अंक होंगे उनको क्या किया जाएगा, रखा जाएगा। बात समझ में आई मेरे दोस्तों कि जीरो से पांच के बीच में उन्हीं अंकों को रखा जाएगा कि जिस जो क्या होगा जीरो और पांच के बीच में होंगे। तो यही कह रहा है कि किसी वर्ग का प्रथमांक, प्रथम अंक और अंतिम अंक, प्रथम अंक क्या है आपका जीरो और अंतिम अंक क्या है पांच, उस वर्ग की सीमा को निर्धारित करते हैं। तो मतलब इतने जितने भी अंक हैं इसमें से वही अंक इस वर्ग में आएंगे जो क्या होंगे जीरो और पांच के बीच में होंगे, या फिर पंद्रह से बीस सीमा को लेंगे तो वही अंक आपके आएंगे जो पंद्रह और बीस के बीच में होंगे मेरे दोस्तों। तो ये बात आपको समझ में आ गई। और इसके अंतर्गत देखिए वर्ग की दो सीमा होती है, एक यही जो प्रथम सीमा होती है इसको बोलते हैं दोस्तों निम्न सीमा, और आगे क्या बोलते हैं उच्च सीमा बोलते हैं मेरे दोस्तों। तो इसी में से ये जो होता है दो प्रकार का होता है। तो ये ये वाला जो जीरो हो गया इसे हम लोग क्या बोलते हैं, ये आपका निम्न सीमा हो जाएगी और ये क्या हो जाएगी आपकी उच्च सीमा हो जाएगी। तो ये आपको समझ में आ गया होगा। अगला जो आपका टॉपिक है देखिए कि वर्ग अंतराल। तो वर्ग अंतराल क्या होता है दोस्तों, किसी भी वर्ग की उच्च सीमा एवं निम्न सीमा के अंतर को वर्ग अंतराल दोस्तों। वर्ग का अंतराल, अंतराल मतलब होता है दोस्तों अंतर। तो ये देखिए वर्ग अंतराल, देखिए उच्च सीमा जैसे निम्न सीमा और उच्च सीमा, इन दोनों के बीच का जो अंतर कितने है आपका देखिए पांच का है। सबके बीच में आपका पांच का अंतर आपको दिखेगा, पांच का अंतर दिखेगा। तो ये जो पांच का अंतर है यही वर्ग का क्या है, अंतराल है, यही आपका अंतर है। और सभी के बीच में आपका यही क्या आपका क्या आएगा, पांच का अंतर मिलेगा। तो वही कह रहा है देखिए किसी भी वर्ग की उच्च सीमा एवं निम्न सीमा के अंतर को वर्ग अंतराल कहते हैं दोस्तों। तो जैसे ये देखिए ये आपका वर्ग हो गया, वर्ग की उच्च सीमा क्या है आपका देखिए पांच है और निम्न सीमा क्या है आपका देखिए जीरो है। तो पांच में से जीरो घटाएंगे तो क्या होगा, पांच आएगा। ये उच्च सीमा क्या है आपका दस है, निम्न सीमा क्या है आपका पांच है, इसमें से घटाएंगे तो आपका क्या आएगा, पांच आएगा। तो सभी में क्या आएगा, पांच ही आएगा। तो वही कह रहा है किसी भी वर्ग की उच्च सीमा और निम्न सीमा का अंतर, अंतर का मतलब होता है दोस्तों घटाना, उनके बीच का जो अंतर है उसको क्या बोलते हैं, वर्ग अंतराल कहते हैं। तो ये भी आपको समझ में आ गया होगा। अब आपका आता है बारंबारता। बारंबारता क्या होता है दोस्तों, बारंबारता अब समझिएगा देखिए कि बारंबारता मतलब दिए गए आंकड़ों में आने वाले प्रत्येक आंकड़ों की कुल संख्या उस आंकड़ों की बारंबारता कहलाती है। मतलब जो आपका आंकड़ा दिया गया है इसमें किसी भी अंक के आने की, जैसे मैंने आप बोलूं जैसे इसमें आपके तीन की जो तीन कितनी बार आपका आया है, तीन बार आया है, आया है कि नहीं? तो वही कह रहा है दिए गए आंकड़ों में ये जो आपका आंकड़ा आपका दिया गया है इन आंकड़ों में आने वाले प्रत्येक आंकड़ा, प्रत्येक आंकड़ा जैसे दो हो गया, तीन हो गया, तो इसके आने वाले प्रत्येक आंकड़ों की कुल संख्या, तो जैसे तीन की कुल संख्या कितनी है, एक दो तीन बार आया, चार आपका चार की कुल संख्या कितनी है, दो है। तो ये जो दो है ना ये आवृत्ति है, आवृत्ति यही आपका क्या है उसकी देखिए आंकड़ों की बारंबारता है। बारंबारता जैसे आप उसमें सुने होंगे कि पवन सूत बिनती बारंबार, मतलब आपकी जो बिनती में क्या कर बार बार एक से अधिक बार हुआ है। तो जैसे यहीं पर चार का कितने बार आया है, दो बार आया, तीन, तीन की आवृत्ति कितनी है, तीन बार है। और जैसे मैं अगर बोलूं छह, छह की आवृत्ति कितनी बार है, तो भैया छह कितनी बार आपका आया है, एक बार आया है। तो आपको समझ में आपका आ गया होगा बारंबारता के बारे में। अब आपका आता है देखिए वर्ग आवृत्ति। वर्ग आवृत्ति क्या होता है, जिसे क्लास फ्रीक्वेंसी बोलते हैं दोस्तों, वो क्या होता है, किसी वर्ग विशेष की सीमा में आने वाले आंकड़ों की कुल संख्या को वर्ग आवृत्ति कहते हैं। मेरे दोस्तों क्या कह रहा है देखिए पहले समझिएगा, किसी वर्ग विशेष की सीमा में, तो ये देखिए आपका कोई एक वर्ग हो गया, पांच से दस हो गया। अब जैसे पांच से दस हो गया, जैसे मान लेते हैं मैं पांच से दस को ही ले लेता हूं, जैसे पांच ले लिया और दस ले लिया। अब क्या बोल रहा है देखिए कोई वर्ग ले लिया, मैंने पांच से दस को ले लिया, तो किसी वर्ग विशेष की सीमा में आने वाले आंकड़े, तो पांच और दस की सीमा में कौन कौन से आपके आंकड़े आएंगे, छह आएगा, सात आएगा और नौ आएगा। तो छह और सात और नौ ये आएगा। तो ये जो आंकड़ा आएगा छह सात नौ, ये पांच और दस की सीमा के अंतर्गत आएगा, उसी के अंदर में आएगा। तो यही कह रहा है कि किसी वर्ग विशेष की सीमा में आने वाले आंकड़ों की जो कुल संख्या होती है, कुल संख्या कितना हो, एक दो तीन, तो तीन हुई। तो देखिए पांच से दस में मैं बारह बार लिखा हूं ना, तीन बार लिखा हूं, तो वही विशेष सीमा में आने वाले जो वर्ग होते हैं, कि आने वाले आंकड़ों की जो कुल संख्या होती है, यही क्या होती है मेरे दोस्तों, बारंबारता होती है। जैसे मैंने यहाँ पर लिखा है ना, देखिए बारंबारता, तो ये बातें आपको समझ में आ गई होंगी।
अगला है वर्ग आवृत्ति भी आपको समझ में आ गया। अब आपका आता है बारंबारता सारणी। बारंबारता सारणी क्या होता है मेरे दोस्तों? यदि वर्गीकृत आंकड़ों को प्रत्येक आंकड़ों की बारंबारता के साथ सारणी के रूप में प्रस्तुत किया जाए। अब क्या कर रहा है देखिए, यदि वर्गीकृत आंकड़ों को, तो ये देखिए वर, वर्गीकृत ही आंकड़े हैं भाई, आरोही क्रम में हमने किया तो इसका सभी आंकड़ों को हम क्या कर रहे हैं देखिए दर्शा रहे हैं। तो वही कह रहा है यदि वर्गीकृत आंकड़ों को प्रत्येक आंकड़ों की बारंबारता के साथ, भाई प्रत्येक आंकड़ा जैसे जीरो पांच में ये इसकी बारंबारता हो गई, तो इसके साथ ये जो दिखाया गया है ना, ये क्या है मेरे दोस्तों, यही क्या है आपका देखिए सारणी होता है, यही बारंबारता सारणी है। ये आपकी जो दिख रहा है वो आपकी बारंबारता सारणी है। तो क्या कह रहा है देखिए, यदि वर्गीकृत आंकड़ों को प्रत्येक आंकड़ों की बारंबारता के साथ सारणी के रूप में प्रस्तुत किया जाए, तो ये जो देखिए सारणी के रूप में आपका प्रस्तुत किया गया है, तो इस प्रकार निर्मित सारणी को बारंबारता सारणी कहते हैं। जैसे जीरो और पाँच के बीच में देखिए एकदम अच्छे तरह से हम सजा सजा करके लिखे हैं। अगर हम आपसे एकदम तुरंत देखते हुए पूछेंगे कि इस सारणी को जो है बारंबारता, ये जो सारणी है इसको देख करके बताओ कि दस से पंद्रह के बीच में कितने लोग आएंगे, तो हम तुरंत देखेंगे एक दो तीन चार, चार लोग आएंगे। अगर मैं बोलूँ बीस से पच्चीस के लोग के बीच में, देखिए अभी बनाया नहीं है तो यहाँ पर देखेंगे बीस से पच्चीस, तो बीस से पच्चीस, बीस और इक्कीस कितने लोग आपके आएंगे मेरे दोस्तों, दो लोग आएंगे। तो बारंबारता उनकी कितनी हो जाएगी, दो हो जाएगी। तो बात समझ में आ गया मेरे दोस्तों। और ये जो बारंबारता सारणी होता है दोस्तों, उसको दो प्रकार से बनाया जाता है। एक बनाने की अपवर्जी विधि होती है और ये आपकी क्या होती है, समावेशी विधि होती है। ये दो विधियां होती है। तो आइए हम लोग उनको सीखते हैं। अब दोस्तों देखिए अगला जो चीज है कि वर्ग अंतराल बनाने की जो विधि है वो होती है एक अपवर्जी विधि होती है, एक समावेशी विधि होती है। तो इन दोनों में अंतर क्या होता है इसको जानने की कोशिश करिएगा। सबसे पहले देखिए अपवर्जी विधि क्या होता है। देखिए कि इस विधि में एक वर्ग की ऊपरी सीमा तथा अगले अगले वर्ग की निम्न सीमा एक समान होती है। जैसे ये दो वर्ग हो गया, ठीक है, जीरो से पांच और पांच से दस, तो इस वर्ग की ये जो होगी आपकी क्या होगी, ये निम्न सीमा हो, निम्न सीमा होगी, और ये क्या होगी आपकी उच्च सीमा होगी, उच्च सीमा होगी। और इसकी अगला ये जो वर्ग है ये क्या है आपका, देखिए निम्न सीमा, निम्न सीमा, और ये होगी आपकी उच्च सीमा। तो ये क्या कह रहा है देखिए कि इस विधि में एक वर्ग की ऊपरी सीमा, तो एक वर्ग की ये उच्च सीमा और अगला जो वर्ग आएगा उसकी जो होगी निम्न सीमा, दोनों क्या होती है, बराबर होती है। तो ये जो आपका वर्ग अंतराल बना है ये क्या है आपका, देखिए ये आपका अपवर्जी विधि में ही बना है। बात समझ में आया मेरे दोस्तों। इस विधि को अपवर्जी विधि इसलिए और इस विधि को अपवर्जी विधि इसलिए कहते हैं कि इसमें यदि जैसे कहते हैं क्योंकि इसके अनुसार एक वर्ग की ऊपरी सीमा का मूल्य उसी वर्ग में नहीं लिया जाता है। कहने का मतलब देखिए कि यदि इस वर्ग अंतराल में जैसे यहाँ पर देखिए चार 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 आया है, यदि यहाँ पर मान लेते हैं बीच में अगर आपका पाँच आ जाता तो इस पांच को आपके दिमाग में आता होगा कि इसमें रखते या इसमें रखते, तो ध्यान रखिएगा ये जो पांच है वो इसके अंतर्गत नहीं रखेगा, मतलब जीरो से पांच जो वर्ग है उसमें इस पांच को आपको नहीं रखा जाएगा। यह जो आएगा आपका दोस्तों अगले वाले वर्ग में जहां से स्टार्टिंग हो रही है, इसमें इस पांच का जो मूल्यांकन इसमें किया जाएगा, ना कि इसमें किया जाएगा। बात समझ में आया मेरे दोस्तों? कहने का मतलब ये है कि यदि इसमें मैंने पाँच रख दिया तो ये जो पाँच है ये आपके दिमाग में आएगा जीरो से पाँच वाले वर्ग में होगा या पाँच से दस वाले वर्ग में होगा। तो दोस्तों ध्यान रखिएगा जहां से निम्न सीमा स्टार्ट होती है, कहने का मतलब अगले वाले वर्ग में पाँच से दस वाले में इस पाँच को हम लोग रखेंगे। तो ये बात समझ में आ गई आपको कि आपकी अपवर्जी विधि होता है। और समावेशी विधि क्या होता है, जिसको हम लोग इंक्लूसिव मेथड बोलते हैं। तो ये क्या होता है दोस्तों, इस विधि में किसी वर्ग की ऊपरी सीमा के बराबर मूल्य की इकाई उसी वर्ग में ली जाती है। कहने का मतलब इस विधि में ये जो आपकी विधि आएगी कौन सी समावेशी विधि होगी, तो इस विधि में जितने भी आपके अंक आएंगे, जैसे अगर आपका पांच आ गया तो वो इसी में रखा जाएगा, ना कि इसमें रखा जाएगा। लेकिन इसमें अंतर ये होता है दोस्तों कि अगले वर्ग और पिछले वर्ग में कहा तो दोनों में अंतर होता है। जैसे देखिए इसमें एक वर्ग की ऊपरी सीमा था, अगले वर्ग की निचली सीमा में क्या होता है दोस्तों, एक का अंतर होता है। जैसे आपका मैं लिखा देखिए जीरो से नौ लिखा और यहाँ दस से उन्नीस लिखा, तो अगर मेरा आपका जानते हैं जैसे कि आपका दस आ गया तो ये जो दस इसमें था तो ये दस इसमें नहीं भाई, जहां से दस की शुरुआत हो रही वहीं से करा जाएगा। अगर आपका जैसे नौ आ गया, अगर नौ आ गया तो अब आप कहेंगे इसमें रखेंगे कि इसमें रखेंगे, तो ध्यान रखिए अगर आपका नौ आ गया ना तो इस इसी में रखा जाएगा, जिसमें नौ है इसी में रखा जाएगा, नौ को इसी के अंतर्गत रखा जाएगा, ना कि इसमें आएगा। और इन दोनों में देखिए इसकी उच्च सीमा नौ है और इसकी उच्च निम्न सीमा दस है, और इन दोनों आपके बराबर नहीं, इन दोनों में कितने का अंतर है, एक का अंतर है। तो वही कह रहा है कि अगले वर्ग की निचली सीमा का अंतर होता है दोस्तों, कितने का आपका देखिए एक का अंतर होता है। जैसे जीरो नौ दस उन्नीस बीस उनतीस, ये सभी क्या होती है आपकी आ, इस इंक्लूसिव मेथड मतलब समावेशी विधि में आती है। और ध्यान रखिएगा वर्ग अंतराल में सबसे बड़ा चीज होता है, आपसे पूछ देता है परिवेश हम लोग कैसे ज्ञात करेंगे। क्या मेरे दोस्तों परिसर, सॉरी क्या होता है आपका परिसर कैसे ज्ञात करते हैं। तो परिसर ज्ञात करने की देखिए आपकी ये विधि होती है दोस्तों कि उच्च सीमा से क्या हो गया, उच्च सीमा मान में से निम्न मान को हमको क्या करते हैं, घटा देते हैं परिसर हमको ज्ञात करने के लिए। जैसे ये आरोही क्रम में, ये तो आपका आंकड़ा था वर्ग अवर्गीकृत था, अब इस आंकड़े को देखिए हमने आरोही क्रम में लिख लिया, तो आरोही क्रम में हमने व्यवस्थित कर लिया। तो इसमें देखिए सबसे उच्च मान, इसका सबसे ज्यादा मान क्या है आपका उनतीस है, और निम्न मान क्या है आपका देखिए दो है, है। तो अगर हमको परिसर पूछ देगा तो इस उच्च मान में हाईएस्ट मान कितना है आपका, देखिए ये जो टोटल आपका आंकड़ा है इस आंकड़े में सबसे ज्यादा सबसे बड़ी संख्या कौन सी है, उनतीस है। तो जब उनतीस है तो ये आपका क्या हो जाएगा, उच्च मान हो जाएगा। और सबसे छोटी संख्या आपका क्या है देखिए दो है, तो ये आपका निम्न मान हो जाएगा। लेकिन अगर आपका परिसर पूछा जाए तो इस उनतीस में से इस दो को हम घटा देंगे, देखिए उच्च मान माइनस निम्न मान, कोई भी आपका आंकड़ा आएगा तो ऐसे ही आपका ऐसे इसी फॉर्म में रहेगा, उसको हम लोग बनाना सीखेंगे।
कि ऐसे ही आपको निकालना है। परिसर अगर आपसे पूछ देगा तो उच्च मान में से निम्न मान को घटा देंगे, सबसे छोटा मान को, तो उनतीस में से देखिए दो को हमने घटा दिया, अट्ठाईस आ गया। लेकिन अगर आपका पूछेगा वर्गों की संख्या क्या होगी, जैसे देखिए ये वर्ग कितना, एक दो तीन चार पाँच छः, छः वर्ग है। अगर उसकी संख्या अगर आपको पूछा जाएगा तो सबसे पहले देगा कि अंतराल कितने का, मतलब जो अंत, वर्ग अंतराल कितने का है, पांच का है, दस का है। अगर नहीं देगा तो आप अपने इच्छा अनुसार आप बनाएंगे, इस बात का ध्यान रखिएगा। तो जैसे अगर आपका वर्ग अंतराल अगर आपसे पूछ दिया कि वर्गों की संख्या कितनी होगी, तो ध्यान रखिएगा अगर आपसे पूछ देगा तो वर्गों की संख्या, तो वर्गों की संख्या बराबर क्या होता है मेरे दोस्तों, परिसर। क्या होता है फार्मूला, परिसर में आप क्या करेंगे, आपका दिया जाएगा वर्ग का अंतराल कितना है। जैसे इस वर्ग का अंतराल कितना है, देखिए जीरो से पांच, पांच का अंतर है ना, तो यहां पर हो जाएगा वर्ग अंतराल, अंतराल। तो परिसर आपका कितना हम लोगों ने निकाला था, कितना आपका देखिए सत्ताईस आया, तो सत्ताईस बटा के वर्ग अंतराल, देखिए कितने का अंतर है, पांच का अंतर है ना, तो यहाँ पर आपको दिया रहेगा इसके अंतराल बताइए, तो यहाँ हो जाएगा पांच का अंतर कर देंगे तो पाँच पचे पच्चीस दशमलव दो आएगा, पाँच चौके बीस, मतलब कि एक प्राक्स मतलब पाँच से ज़्यादा, मतलब हम छः मान लेंगे, छः वर्ग मान लेंगे। तो क्या गिनेंगे, देखिए एक दो तीन चार पाँच छः, देखिए पूरा टोटल छः वर्ग बनाना, और इसको टोटल चाहे हम लोग इसको दर्शा सकते हैं। तो इसी तरीके से हम लोग आपको दोस्तों दर्शा देंगे और समझ में आपको बहुत ही अच्छी तरह से आपको दोस्तों आया होगा। आइए इस पे बेस्ड ऑन हम लोग क्वेश्चंस लेते हैं, उस क्वेश्चंस के जरिए आप समझेंगे तब आपको बहुत अच्छी तरह से क्लियर और स्पष्ट हो जाएगा मेरे दोस्तों। अब दोस्तों आप लोगों का एक देखिए एग्जाम्पल दिया है और बहुत ही बढ़िया क्वेश्चंस है, ऐसा ही क्वेश्चंस आपकी परीक्षा में पूछा जाएगा। क्या कर रहा है क्वेश्चंस देखिए कि 40 खेतों की प्रति हेक्टेयर उपज क्विंटल में नीचे दी गई है, पांच का वर्ग अंतराल लेकर बारंबारता आपको सारणी बनानी है। तो आप कैसे बनाएंगे, सबसे पहले ये जो आपका आंकड़ा दिया गया है इसको आप क्या करेंगे, आरोही क्रम में क्या करेंगे आप उसको लिख लेंगे। तो जैसे देखिए मैंने पहले ही आपको लिख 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 लिया है क्योंकि ये आंकड़ा बहुत बड़ा है। तो देखिए लिखने का यही तरीका है। सबसे पहले देखिए कि सबसे छोटा इसमें से नंबर आप देखेंगे तो आपका ग्यारह है, तो जिसको लिखिए उसके पैसे से लाइन कर दीजिए, इसलिए आपको अगली बार जब आप काउंट करेंगे तो आपको उससे बेहतर होगा। फिर ग्यारह के बाद अब उससे आगे बढ़ेंगे तो आपका देखिए पंद्रह इसी के बगल में, फिर ऐसे करके ऐसे मिला दीजिए, ऐसे आप लिखते चले जाइए। इसका सोलह की आवृत्ति दो बार है, तो देखिए एक सोलह आपका यहाँ पर है और एक सोलह आपका यहाँ पर है मेरे दोस्तों। तो ऐसे करते चले जाएंगे तो आप लोगों को ये आपको आंकड़े दिए जाएंगे। अब इसके बाद कह रहा है कि इसको आपको वर्ग अंतराल आपको करना है, कितने का देखिए पांच का बता बोल रहा है कि पांच का वर्ग अंतराल लेकर के आपको ये मतलब वर्ग अंतराल बनाने हैं, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, सबसे पहले देखिए उच्चतम उपज, इसमें जब आप आरोही क्रम में लिख लेंगे तो आपको फायदा क्या होगा कि आप उच्चतम उपज निकाल लेंगे। तो अधिकतम कितने की उपज हुई है मेरे दोस्तों, सैंतालीस की हुई है, तो उच्चतम उपज आपका क्या हो जाएगा देखिए सैंतालीस हो जाएगा। और निम्न उपज, सबसे कम उपज आपकी क्या हुई है, ग्यारह हुई है। तो अगर आपसे पूछ देगा परिसर ज्ञात करो, तो देखिए अगर यहाँ पर हमको परिसर ज्ञात पूछे तो परिसर बराबर अभी मैंने आपको बताया था परिसर बराबर क्या होता है, उच्च सीमा माइनस निम्न सीमा। यही बताया था क्या कि परिसर क्या होता है, उच्च सीमा माइनस निम्न सीमा। तो जो आपकी उच्च सीमा है वो कितनी, सबसे सबसे ज्यादा पैदावार कितने हुई है मेरे दोस्तों, सैंतालीस की हुई है। और सबसे कम जो है पैदावार कितने क्विंटल की हुई है, देखिए ग्यारह क्विंटल की हुई है। अब इसमें से अगर आप घटा देंगे तो आपका कितना हो जाएगा, छः, आपका चार में से आपका छत्तीस आएगा, छत्तीस आएगा। अब अगर आपसे पूछ देगा कि वर्गों की संख्या, जैसे वर्गों की संख्या, तो देखिए मैंने आपको बताया था, देखिए कि वर्गों की संख्या अगर आपसे पूछता है तो बराबर, वर्गों की संख्या अगर आपसे पूछेगा तो वर्गों की संख्या बराबर क्या हो जाएगा मेरे दोस्तों, परिसर। मैंने बताया है अभी आप लोगों को, परिसर बटा के वर्ग अंतराल। तो वर्ग अंतराल कितने का है मेरे दोस्तों, पांच का लेना है, तो वर्ग, वर्ग अंतराल, तो परिसर कितना है देखिए छत्तीस, वर्ग अंतराल कितना है पांच, तो पांच सते पैंतीस, पांच सते पैंतीस दशमलव कुछ आएगा मान लेते हैं, आ, एक आएगा मतलब सेवन पॉइंट टू, तो टोटल मान लेंगे हमारा आठ पर वर्ग बनेगा। अब वर्ग हम बनाना स्टार्ट करते हैं, तो दो विधि हमने बताया है, दो विधि बताया बनाया है, तो हम अपवर्जी विधि से इसको करते हैं। तो सबसे पहले जैसे देखिए, अब स्टार्टिंग आपको कहाँ से करनी है, सबसे बड़ा चीज आपके बात में आ जाती है, आपको स्टार्टिंग कहाँ करनी है। तो सबसे छोटा जो परिसर है कितना है, सबसे छोटी जो उपज है दोस्तों, सबसे छोटी संख्या क्या है, ग्यारह। तो आपको बनाना कहाँ से, देखिए ठीक उसके यहाँ दस से लेंगे, दस से बनाना स्टार्ट करिए। तो आप क्या करेंगे देखिए दस से पंद्रह कितना लेंगे, देखिए दस से आपको कितना लेना है पंद्रह। अब फिर क्या करेंगे, फिर पंद्रह से आपका बीस, फिर बीस से कितना पच्चीस, फिर पच्चीस से आपका तीस, फिर तीस से आपका पैंतीस, फिर पैंतीस से चालीस, फिर चालीस से आपका कितना हो जाएगा पैंतालीस, फिर पैंतालीस से आपका कितना हो जाएगा देखिए आपका पचास हो जाएगा। ये आपका हो गया आपका परिसर, ये आपका वर्ग अंतराल हो गया। अब आपको ये देखना है कि 10 से 15 के बीच में कितने आपके अंक आ रहे हैं। तो 10 से और 15 के बीच में ये वाला मैंने अभी आप लोगों को जस्ट समझाया था कि ये जो 15 होगा ये इसके अंतर्गत नहीं आएगा, ये इसमें आपका आएगा, ठीक है। तो ये 10 से और 15 के बीच में कितना है देखिए, एक संख्या आ रही है, एक संख्या ही आई है ना, वो आपका क्या है ग्यारह है। तो इसको मिलान चिन्ह द्वारा अगर आप खींचेंगे तो खाली एक लाइन खींचेंगे, एक ग्यारह, और बारंबारता भी इसकी कितनी है, एक ही आया है, तो बारंबारता भी क्या हो जाएगा आपका एक हो जाएगा। अब पंद्रह से बीस, तो पंद्रह से बीस के बीच में देखिए यहां से आपका आकर के यहां तक आएगा, ये जो बीस आएगा ये इसमें नहीं, इस वर्ग अंतराल में नहीं, ये इसमें आपका आ जाएगा। मैंने हंड्रेड परसेंट आप लोगों को बताया है। तो कितने आए हैं देखिए, एक दो तीन चार पाँच छः सात, कितने आए हैं आपके, सात आए हैं। तो इनको आपको दर्शाने के लिए मैंने आपको बताया मिलान चिन्ह में देखिए एक दो तीन चार पाँच आएगा, तो फिर एक लाइन ऐसे आप खींच देंगे, पाँच हो गया। अब फिर आपका क्या हो जाएगा छः सात, तो टोटल कितने हैं देखिए, टोटल बारंबारता कितनी है देखिए सात, तो यहाँ पर आप कितने लिख देंगे सात, कोई दिक्कत नहीं है। अब अगला है बीस से आपका पच्चीस, कितना मेरे दोस्तों? बीस से पच्चीस। तो देखिए बीस से पच्चीस मतलब आपको पच्चीस, आपको यहाँ तक चलना है। कहाँ तक चलना है? यहाँ तक। तो अब आप गिनिए, देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, दस हैं। कितने हैं आपके दोस्तों? दस हैं। तो इनको अगर टैली चिन्ह हम दर्शाएंगे, देखिए एक दो तीन चार, अब पाँच आएगा, देखिए एक ऐसे हम कर देंगे तो पाँच हो गया। फिर देखिए छः सात आठ नौ, फिर दसवां आपका आया तो फिर ऐसे कर देंगे। तो ये हो गया आपका टैली चिन्ह। और टोटल बारंबारता कितनी है? दस है, तो हम यहाँ पर दस लिख लेंगे। ये समझ में आया दोस्तों। अगला आपका क्या है, देखिए अब पच्चीस से तीस, कितने हैं आपके? देखिए पच्चीस से तीस। तो पच्चीस से तीस में अगर हम चलेंगे तो यहाँ से आपका स्टार्ट लेंगे और कहाँ तक चलेंगे मेरे दोस्तों? यहाँ तक चलेंगे। तीस वाला तो आपको लेना नहीं, तीस वाला आपका इसमें आ जाएगा। तो पच्चीस से तीस में कितने हैं? देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, टोटल कितने हैं? आठ हैं। तो हम बनाएंगे देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, ये हो गया मेरे दोस्तों, कोई दिक्कत नहीं है। और आपकी बारंबारता कितनी देखिए उसकी आठ है, आठ आ रहे हैं पच्चीस से तीस में। अब तीस से पैंतीस, तो तीस से पैंतीस के बीच में देखिए ये आपका पूरा आ जाएगा, ये आपका पूरा आ जाएगा, ये आपका यहाँ तक आएगा, यहाँ तक आएगा। तो एक दो तीन चार पाँच छः सात, कितना है मेरे दोस्तों? सात है। तो हम सात खींचेंगे, देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात, तो सात हो गया। अब बारंबारता कितनी है? देखिए सात है, तो हम सात कर लेंगे, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। अब अगला आपका क्या हो गया मेरे दोस्तों? अगला जो है आपका पैंतीस से तीस से पैंतीस हो गया, पैंतीस से चालीस, तो पैंतीस से चालीस के बीच में आपका यही आपका आएगा, यही दोनों, चालीस वाला तो आपका होगा नहीं, तो आपका क्या हो जाएगा पैंतीस से चालीस के बीच में आपका यही दो आ रहा है, तो इसी दो को हम यहाँ पर लिख लेंगे दो, और बारंबारता कितनी है आपकी दो। अब देखिए चालीस से पैंतालीस, चालीस से पैंतालीस के बीच में यही आपका दोनों लिया जाएगा, यही मैंने बताया ना। देखिए चालीस और पैंतालीस को अगर मैं लिखूं तो यहाँ चालीस कर देता हूँ, यहाँ पे पैंतालीस कर लेता हूँ। अब इसके ये जो पैंतालीस है, पैंतालीस नहीं आए, सिंपल बात जानिए कि उच्च सीमा में जो आपका पैंतालीस नहीं आएगा, तो अब चालीस और पैंतालीस के बीच में आपका क्या आएगा? तो देखिए यही आपका आएगा ना, चालीस और पैंतालीस के बीच में कहाँ है, ये चालीस चालीस ही आएगा भाई, चालीस चालीस ही तो भाई इसके बाद ही तो पैंतालीस है, तो चालीस चालीस ही आएगा, तो चालीस चालीस ही आपका यहाँ पर आ जाएगा। अब देखिए चालीस से पैंतालीस के बीच में आपका क्या है, दो ही आ रहे हैं, तो यहाँ पर हम लोग दो लिख लेंगे। अब आपका आता है देखिए अगला पैंतालीस से पचास, तो ये देखिए पैंतालीस से पचास के बीच में, पैंतालीस और पचास के बीच में आपका यही दोनों आएंगे। देखिए पैंतालीस, ये, ये दो, दोनों तीनों आपका आ जाएंगे, तो ये हो जाएगा देखिए एक दो तीन, और यहाँ हम लिख लेंगे तीन, और टोटल को जब हम यहाँ इसको पूरे को जोड़ेंगे तो आपका आएगा कितना, देखिए चालीस। तो यही है देखिए वर्ग अंतराल द्वारा, वही कह रहा है देखिए कि बारंबारता सारणी बनाइए, तो ये आपका देखिए बारंबारता सारणी आ गया। अगर आपसे परिसर पूछेगा तो उच्च सीमा, कहने का मतलब कि उच्चतम उपज और माइनस निम्नतम सीमा, निम्नतम उपज को हम घटा देंगे तो आपका छत्तीस आया, ठीक है। तो इसे हम आप परिसर हो जाएगा। अब परिसर ज्ञात हो गया तो वर्गों की संख्या ज्ञात करेंगे तो देखिए वही परिसर अब बटा के वर्ग अंतराल कर देंगे। इसी तरीके से दोस्तों आप लोगों का क्वेश्चन बनता है। तो यदि अगर आपका दे दिया कि देखिए वर्ग अंतराल लेकर के अगर आप जैसे बोल दिया कि वर्ग अंतराल सिर्फ बनाइए, अब सारणी बनाइए और आपका पांच का वर्ग अंतराल नहीं दिया, तो आप क्या करेंगे, तो अपने हिसाब से आप एक उचित मान करके डेटा दोस्तों कर सकते हैं। जैसे दस दस का मान लीजिए या पाँच पाँच का मान लीजिए, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। बीस बीस का मान लीजिए, वो आपके ऊपर अपनी ऊपर डिपेंड करता है। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों जितनी भी चीज़ें मेरे आपको बताई हैं बहुत ही अच्छी तरह से आपको समझ में आई है मेरे दोस्तों। यदि पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पे नए होंगे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा और फिर मिलेंगे अगले वीडियो में इसी का सेकंड पार्ट लेकर के, जो आयत चित्र होता है दोस्तों, उन सभी क्वेश्चनों को लेकर के आप लोगों को अगले वीडियो में मैं आऊँगा। तो इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ आप अच्छे होंगे, पढ़ाई लिखाई अच्छे तरह से कर रहे होंगे मेरे दोस्तों। धन्यवाद, जय।